Welcome back friends, welcome to Tanishk coaching class. Friends, आज मैं आपके लिए BCom first year business mathematics से रिलेटेड कुछ सम लेकर आया हूँ। आशा करता हूँ कि हमारा ये वीडियो आपको पसंद आएगा। और दोस्तों, यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे इस वीडियो को लाइक, शेयर और यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन अवश्य दबा लें, जिससे हमारे द्वारा बनाए जाने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, बिना देर करते हुए मैं इसकी शुरुआत करता हूं। Business mathematics BCom first year chapter proportion means समानुपात।
If sixteen kilograms of sugar can be bought for rupees three twenty, what quantity can be bought for rupees four eighty? यदि सोलह किलोग्राम चीनी तीन सौ बीस रुपये में खरीदी जाती है खरीदी है तो चार सौ अस्सी रुपये में कितनी चीनी खरीदी जा सकती है? सॉल्यूशन। तो दोस्तों, सबसे पहली बात तो आप इसे देखें कि सोलह किलोग्राम शक्कर चीनी खरीदने में आपको चार सौ अस्सी रुपये में आपने खरीदी। तो अब यदि आप सोलह किलोग्राम तीन सौ सॉरी तीन सौ बीस में खरीदी तो चार सौ अस्सी रुपये में शक्कर ज़्यादा आएगी या कम? तो इस ये नॉर्मल सी चीज़ है, सभी को पता होगा कि ज़्यादा आने वाली है। तो जब ऐसे केस में कि जब तीन सौ बीस रुपये से आपकी कॉस्ट चार सौ अस्सी हुई तो शक्कर की मात्रा भी बढ़ेगी। जब दोनों ही चीज़ें बढ़ती हों या घटती हों तो ऐसे केस में अनुलोम समानुपात होता है। और अनुलोम समानुपात में यानी कि आपका कौन सा direct proportion होता है। और direct proportion करने के लिए आपको पहले क्या करते हैं, शुगर लिख लें। इससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता कि शुगर पहले लिखा है कि कॉस्ट, आप जो भी लिखोगे वो आपको सामने सामने लिखना है। शुगर के सामने सिक्सटीन के जी आपने लिखा, तो अब कितनी आएगी ये आपको क्वेश्चन में नहीं दिया तो आप मान लें एक्स। कॉस्ट आपको फर्स्ट कॉस्ट सिक्सटीन के जी का दिया थ्री ट्वेंटी, है ना, सोलह किलो कितने की आती है वो आप लिखते हैं तीन सौ बीस, और तो आगे चार सौ अस्सी की कितनी आएगी, यहाँ आपने एक्स मान रखा है ऊपर चार सौ अस्सी रुपये कर देंगे। अब आगे आपको क्या करना है, इसको पहचान करके लिखेंगे कि it is direct proportion. यह क्या है, अनुलोम अनुपात है, because both quantity quantity of sugar and cost of sugar are increase, क्योंकि यहाँ पर दोनों ही चीज़ें इंक्रीज हुई हैं। अब दोनों ही चीज़ इंक्रीज हो या डिक्रीज, ऐसे केस में क्या होगा, direct proportion होगा।
तो direct proportion में आप सीधा नोट करते हैं कि सिक्सटीन अपॉन थ्री ट्वेंटी और x upon is equal x upon four eighty, जैसा कि मैंने नीचे लिखा हुआ है। सोलह के बटे तीन सौ बीस लिखा, बराबर लगा के x के बटे में चार सौ अस्सी लिखा, और फिर इसमें कर देंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, सोलह गुणित चार सौ अस्सी बराबर तीन सौ बीस गुणित x। अब देखिए हमें वैल्यू फाइंड करना है x की, तो x के साथ वाला नंबर हमेशा जाएगा डिवाइड में, यानी बटे के नीचे लिखाएगा, तो x की वैल्यू होगी x is equal to sixteen multiply by four eighty upon में थ्री ट्वेंटी। अब हम यहाँ पर सिक्सटीन के टेबल से काट देते हैं थ्री ट्वेंटी को, तो ये आ जाएगा सोलह दूनी बत्तीस, दो बार में कट गया, जीरो का जीरो लिखा। अब यहाँ का फोर एट्टी के जीरो से इसका जीरो काट दे और टू से इसको डिवाइड कर दे, टू से काटेंगे फोर्टी एट को तो कटेगा टू टू जा फोर और टू फोर जा एट, यानी कि ट्वेंटी फोर के जी आपका आंसर आ जाएगा। ये आपका आंसर होगा दोस्तों। और देखें question number second, if one eighty man complete a work in one twenty days, in how many days will two seventy man complete it? यदि एक सौ अस्सी आदमी किसी काम को एक सौ बीस दिन में करते हैं तो दो सौ सत्तर लोग इस काम को करने में कितना समय लेंगे, कितने दिन लेंगे। तो इसमें दोस्तों सेम ऊपर जैसा सम है, बस आपको ऊपर अनुलोम का था तो इसमें विलोम का है, यानी कि direct के प्लेस पर direct proportion की जगह यहाँ इन्वर्स वाला सम होगा। और इन्वर्स की पहचान क्या है कि ये अपोजिट चलेगा, एक चीज़ इंक्रीज होगी तो दूसरी डिक्रीज, यानी एक चीज़ बढ़ेगी तो दूसरी इसमें घटेगी, इससे आप पहचान सकते हैं। तो फिर इसका करने का तरीका भी थोड़ा सा अलग होगा, जिसमें सिर्फ यही अंतर होगा कि इसको लिखने का तरीका होगा कि वन एट्टी के अपॉन में टू सेवेंटी लिखना है और इसको x के बटे में फिर वन ट्वेंटी लिखना है, बाकी दोस्तों सेम होगा। हम्म यहाँ पर मैन कितना है, वन एट्टी मैन का यहाँ पे दिया है कितना टू सेवेंटी मैन, और नंबर ऑफ डेज वन ट्वेंटी है, तो नंबर ऑफ डेज वन twenty के प्लेस पर कितना हो गया, यहाँ मान लेंगे x। अब जब अनुलोम में तो आपको सीधा नोट करते हैं one eighty upon one twenty, two seventy upon x, लेकिन विलोम समानुपात का जब होता है सम, अर्थात ये आपका इन्वर्स वाला सम होगा, इनवर्स मीन्स जब एक चीज़ बढ़ती हो और एक घटती हो, तो आप इसे लिखेंगे एक सौ अस्सी बटे दो सौ सत्तर और यहाँ उल्टा लिखना है x बटे एक सौ बीस। ये लिखने के बाद अब देखें बटे वाले नंबर के बीच जब बराबर का चिन्ह होता है तो हम करते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई। तो यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो one eighty multiply by one twenty is equal to two seventy multiply by x. और x के साथ वाला नंबर हमेशा बटे में जाएगा तो होगा x बराबर one eighty multiply by one twenty divided by two seventy. अब हम इसे काट देते हैं कितने से, ये नाइन के टेबल से, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, नाइन टू जा एट्टीन, थ्री से वन ट्वेंटी को काटते हैं तो थ्री फोर जा ट्वेल्व, जीरो का जीरो, फोर का मल्टीप्लाई करते हैं टू से तो हो जाएगा फोर्टी दिया है, फोर्टी टू जा एट्टी, तो यहाँ आपका जो आंसर आएगा वो हो जाएगा एट्टी डेज। तो इस तरीके से हमने देखा कि यदि वन एट्टी मैन वर्क करते हैं तो आपके क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यदि वन एट्टी परसेंट काम करते हैं तो वन ट्वेंटी डेज में कंप्लीट होता है, लेकिन मैन यदि यहाँ आपके बढ़ गए तो इसके अकॉर्डिंग ये यही वर्क कंप्लीट होने में आपको डेज लगेंगे कितने, एट्टी डेज। यही आपका आंसर होगा दोस्तों। तो आशा करता हूँ कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा, और यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया दोस्तों तो हमारे इस वीडियो को लाइक, शेयर और यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन अवश्य दबा लें, जिससे हमारे द्वारा बनाई जाने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच सके। तो friends, thanks for watching this video.